Hello everyone, Tikles academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम method of resolution and composition of forces ये टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसमें इलेवेंथ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। वैसे इसके पहले ऑलरेडी हमने इसके टेन प्रॉब्लम्स किए थे और भी नंबर ऑफ टॉपिक्स हमने इसके पहले स्टडी किए थे। तो अगर आपने इसके पहले के सभी प्रॉब्लम्स और सभी टॉपिक्स अगर नहीं स्टडी किए हैं तो आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको इसके पहले के सभी टॉपिक्स के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। वो लिंक पे क्लिक करके आप आसानी से इसके पहले के सभी वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज हमें method of resolution and composition of forces ये टॉपिक में इलेवेंथ प्रॉब्लम सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन क्या रहेगा उसके लिए? क्वेश्चन रहेगा find the magnitude and direction of resultant of the following system of forces and show it by a sketch. First, four newton acting due north. Second, three newton acting north west towards the point. Third, one point five newton acting due east. Fourth, one newton acting thirty degree west of south away from the point. Fifth, five newton acting sixty degree north of west away from the point. तो क्वेश्चन आपके सामने है, ये प्रॉब्लम हम सॉल्व करेंगे, लेकिन ये प्रॉब्लम की स्पेशलिटी ये है कि इसमें डायग्राम दिया नहीं है, क्वेश्चन दिया है। क्वेश्चन में जो दिया है उसके अकॉर्डिंग हमें डायग्राम ड्रॉ करना है। क्वेश्चन में ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ऐसा लिखा है, तो हमें सभी डायरेक्शंस के अलोंग हमें यहाँ पे जो भी फोर्सेस दिए हैं वो हमें फोर्सेस शो करना पड़ेगा। तो आइए डायग्राम ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। तो डायग्राम ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हमें ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ये चारों डायरेक्शंस हमें यहाँ पे शो करना था। तो ये देखिए, ये हमने चारों डायरेक्शंस यहाँ पे शो किया है। ईस्ट जो है वो इधर रहेगा, वेस्ट उधर, नॉर्थ ऊपर और साउथ नीचे। ये चारों डायरेक्शंस के अलोंग हमें फोर्सेस शो करना है। और यहाँ पे प्रॉब्लम में फाइव फोर्सेस दिए हैं, तो चलो सभी के सभी फाइव फोर्सेस यहाँ पे शो करेंगे। तो क्वेश्चन आपके सामने है, तो देखिए क्वेश्चन में जो लिखा है उसके अकॉर्डिंग हम चलेंगे। पहले क्वेश्चन में क्या लिखा है देखिए, फर्स्ट बीट में लिखा है four newton acting due north. Four newton acting due north, इसका मतलब नॉर्थ के तरफ आपको फोर न्यूटन शो करना है। तो नॉर्थ के तरफ ये देखिए, ये जो नॉर्थ है, ये नॉर्थ के तरफ आपको पहला फोर्स शो करना है फोर न्यूटन। तो तो ये देखिए, ये हमने फोर न्यूटन हमने नॉर्थ के तरफ इधर शो किया है, four newton due north, acting due north. अब थर्ड बीट देखिए, थर्ड बीट में क्या लिखा है? थर्ड बीट में लिखा है one point five newton acting due east. One point five newton acting due east मतलब ईस्ट की तरफ आपको वन पॉइंट फाइव न्यूटन show करना है। तो चलिए हम इधर one point five newton east की तरफ इधर शो करेंगे। तो ये देखिए वन पॉइंट फाइव न्यूटन ईस्ट की तरफ हमने हमने इधर शो किया है, ईस्ट की तरफ वन पॉइंट फाइव न्यूटन। और आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन में, तो आगे सेकंड बिट दिया है three newton acting north west towards the point, three newton acting north west, north west towards the point, इसका मतलब नॉर्थ और वेस्ट के बीच में से, नॉर्थ वेस्ट मतलब नॉर्थ और वेस्ट के बीच में से आपको शो करना है। तो इनके बीच में से अगर वो पास होगा तो वो पैंतालीस डिग्री का एंगल बना के जाएगा, क्योंकि नॉर्थ और वेस्ट में एट प्रेजेंट नब्बे डिग्री का एंगल है। तो अगर इनके बीच में से अगर आपको शो करना है फोर्स तो वो पैंतालीस डिग्री का एंगल बना के आपको शो करना है। लेकिन क्वेश्चन में लिखा है towards the point, it means उसका डायरेक्शन जो है वो इनवर्ड रहेगा। तो ये हमने शो किए, that is inward, that is towards the point three newton. तो ये हम लिखेंगे यहाँ पे थ्री न्यूटन। तो ये देखिए हमने यहाँ पे शो किया है और एंगल हम पैंतालीस डिग्री का शो करेंगे। तो ये देखिए पैंतालीस डिग्री का एंगल शो किए। और अब हम यहाँ पढ़ेंगे, अगर प्रॉपरली चेक करेंगे फोर्थ बिट अगर हम पढ़ेंगे तो फोर्थ नंबर पे लिखा है one newton acting thirty degree west of south away from the point. One newton acting thirty degree मतलब वन न्यूटन का फोर्स जो है वो थर्टी डिग्री से इंक्लाइंड है। वेस्ट ऑफ साउथ लिखा है, वेस्ट ऑफ साउथ मतलब वेस्ट से साउथ की तरफ, वेस्ट ऑफ साउथ मतलब वेस्ट से साउथ की तरफ आपको साउथ के साथ एंगल लेना है थर्टी डिग्री का, अवे फ्रॉम the point ऐसा लिखा है। तो ये देखिए हम यहाँ पे वेस्ट ऑफ साउथ मतलब वेस्ट से साउथ की तरफ, तो ये हम वेस्ट ऑफ साउथ, वेस्ट और साउथ के बीच में वेस्ट से साउथ की तरफ, तो साउथ के साथ हमने एंगल शो किया that is thirty degree का एंगल। और ये फोर्स कितना है, ये वन न्यूटन का फोर्स है। और लास्ट में लिखा है five newton acting sixty degree north of west away from the point. Five newton acting sixty degree मतलब फाइव न्यूटन का फोर्स है, सिक्सटी डिग्री से इंक्लाइंड है। नॉर्थ ऑफ वेस्ट लिखा है मतलब नॉर्थ से वेस्ट की तरफ, देखिए नॉर्थ ऑफ वेस्ट मतलब नॉर्थ से वेस्ट की तरफ, वेस्ट के साथ एंगल है सिक्सटी डिग्री और अवे फ्रॉम the point लिखा है। तो हम ये शो करेंगे नॉर्थ ऑफ वेस्ट मतलब नॉर्थ और वेस्ट के बीच में एक और फोर्स हमें शो करना है, जबकि नॉर्थ और वेस्ट के बीच में ऑलरेडी हमने एक फोर्स यहाँ पे शो किए थे, तो एक और फोर्स हम यहाँ पे शो करेंगे। ये हमने फोर्स शो किया है और ये फोर्स है फाइव न्यूटन का और ये सिक्सटी डिग्री से इंक्लाइंड है। क्वेश्चन में लिखा है नॉर्थ ऑफ वेस्ट मतलब नॉर्थ से वेस्ट की तरफ और वेस्ट के साथ एंगल रहेगा वो सिक्सटी डिग्री का, तो ये है वो एंगल that is sixty degree का एंगल। तो फाइनली हमने यहाँ पे एक फोर्स सिस्टम तैयार कर लिया है। क्वेश्चन में जो दिया था उसके अकॉर्डिंग ये फोर्स सिस्टम बनेगा। ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ दिया था और फोर्सेस का पोजीशन दिया था, वो हमने यहाँ पे शो कर लिया है। और अब हमें ये फोर्स सिस्टम का रिजल्टेंट फाइंड आउट करना है। रिजल्टेंट फाइंड आउट करते समय आपको तीन चीजें निकालना होता है, रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन और पोजीशन, वो हम सॉल्व करेंगे। और रिजल्टेंट का magnitude, direction, position find out करते समय क्या स्टेप्स होती है वो आपको पता है। इसके पहले हमने टेन प्रॉब्लम सॉल्व किए थे, वो सभी टेन प्रॉब्लम्स अगर आप लोगों ने रेगुलरली स्टडी किए हैं तो वो सभी स्टेप्स आपको पता होगा। तो देखिए वो स्टेप्स क्या है वो अब हम यहाँ पे लिख लेते हैं। सबसे पहले आपको रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना होता है। रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना it means R find out करना। तो आर फाइंड आउट करने के लिए आर को फाइंड आउट करने का फॉर्मूला ये है, R equals to under root of summation of F of x square plus summation of F of y square. ये फॉर्मूले से आपको रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड मिलता है।
तो ये फार्मूले से हम पहले रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड are find out करेंगे। Are find out करने के बाद हमें रिजल्टेंट का डायरेक्शन, it means उसका एंगल थीटा फाइंड आउट करना होता है। तो थीटा फाइंड आउट करने के लिए फार्मूला ये होता है, that is tan inverse of determinant में summation of F of y by summation of F of x. ये फार्मूले से आपको रिजल्टेंट का एंगल, it means theta यहाँ पे मिल जाएगा। और लास्ट में होता है रिजल्टेंट का पोजीशन फाइंड आउट करना, और रिजल्टेंट का पोजीशन फाइंड आउट करते समय हमें रिजल्टेंट का वे ऑफ एक्शन चेक करना होता है, जो कि हमें उसके क्वाड्रेंट से पता चलता है, वो भी हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप यहाँ पे प्रॉपर्ली चेक करो, अगर आपको रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड are find out करना है या थीटा फाइंड आउट करना है तो सबसे पहले आपको summation of F of x F of y find out करना पड़ेगा। ये देखिए, ये summation of F of x और summation of F of y। अगर आपने summation of F of x F of y find out कर लिए तो यहां पे हम इजीली ये अंडर रूट के अंदर पुट करके हम are find out कर सकते हैं, और यहां पे summation of F of x F of y use करने से हमें थीटा मिल जाएगा। तो चलो सबसे पहले summation of F of x F of y find out करेंगे। तो सबसे पहले आता है summation of F of x, then आएगा summation of F of y। अब ये summation of F of x F of y क्या होता है वो भी हमने इसके पहले बताए थे, तो वो एक बार रिवाइज कर रहे हैं। Summation of F of x माने समेशन ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्सेस और summation of F of y माने समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस। ये जो सिस्टम आपके सामने है, ये सिस्टम में जितने भी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है, वर्टिकल फोर्सेस है, उन सभी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल फोर्सेस का जब आप समेशन करेंगे तो ऐसे समेशन को आप summation of F of x F of y कहेंगे। अगर आप प्रॉपर्ली चेक करेंगे तो ये सिस्टम में आपको हॉरिजॉन्टल फोर्स भी दिख रहा है, वर्टिकल फोर्स भी दिख रहा है और इंक्लाइंड फोर्स भी दिख रहा है। हॉरिजॉन्टल फोर्सेस का summation it means summation of F of x, तो वर्टिकल फोर्सेस का summation it means summation of F of y। लेकिन इंक्लाइंड फोर्सेस का क्या, तो इंक्लाइंड फोर्सेस का कभी भी समेशन नहीं होता, इंक्लाइंड फोर्सेस का समेशन नहीं होता। इसलिए हमें क्या करना है, हर इंक्लाइंड फोर्स को हॉरिजॉन्टल वर्टिकल में कन्वर्ट करना है। It means her inclined force को हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ऐसे दो पार्ट में डिवाइड करना है। It means her inclined force को हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ऐसे दो पार्ट में रिजॉल्व करना है। इसे कहते हैं method of resolution and composition. Inclined force को रिजॉल्व करना पड़ता, इसलिए मेथड का नाम है method of resolution and composition. तो चलिए फाइनली यहां पे सबसे पहले हम एक काम करेंगे, जितने भी इंक्लाइंड फोर्सेस है सभी इंक्लाइंड फोर्सेस को पहले रिजॉल्व करेंगे। It means दो दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, then वो होने के बाद summation of F of x F of y find out करेंगे। जब तक आप summation of F of x F of y find out नहीं करेंगे तब तक ना आर मिलने वाला है ना थीटा मिलने वाला है। लेकिन अगर आपने इसके पहले ENGINEERING MECHANICS का सबसे पहला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो आप याद से देख लीजिए, जहां पे हमने इंक्लाइंड फोर्सेस को डिफरेंट डिफरेंट तरह से रिजॉल्व कैसे करना वो हमने बताए थे। वो वीडियो आप पूरा देखिए, थोड़ा लंबा वीडियो है लेकिन वो आप पूरा देखिए ताकि रिजोल्यूशन का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। कभी इंक्लाइंड फोर्स का एंगल दिया होता है, कभी नहीं दिया होता है, कभी स्लोप दिया होता है, कभी हॉरिजॉन्टल कभी वर्टिकल, डिफरेंट डिफरेंट साइड के साथ एंगल दिया होता है। तो कैसे इंक्लाइंड फोर्स को डिफरेंट डिफरेंट वे से रिजॉल्व करना वो सब कुछ हमने वो वीडियो में बताए थे। और ये हम आज इलेवेंथ प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, इसके पहले हमने इसके टेंथ प्रॉब्लम सॉल्व किए थे। वो सभी प्रॉब्लम्स आप यहां से स्टडी कर लीजिएगा। आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको ENGINEERING MECHANICS playlist का लिंक मिल जाएगा, वो लिंक पे क्लिक करके ये सभी वीडियोस आपको वहां से देखने को मिल जाएंगे। तो आइए फिलहाल यहां पे सबसे पहले एक काम करेंगे, इंक्लाइंड फोर्सेस को रिजॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे इंक्लाइंड फोर्सेस कितने हैं, तो यहाँ पे आपको इंक्लाइंड फोर्सेस तीन फोर्सेस दिखाई दे रहे हैं। देखिए ये एक फाइव न्यूटन का इंक्लाइंड फोर्स है जो कि सिक्सटी डिग्री से इंक्लाइंड है, ये थ्री न्यूटन का इंक्लाइंड फोर्स है जो कि पैंतालीस डिग्री से इंक्लाइंड है, और ये वन न्यूटन का इंक्लाइंड फोर्स है जो ये थर्टी डिग्री से इंक्लाइंड है। तो चलो सभी इंक्लाइंड फोर्सेस को रिजॉल्व करेंगे। It means दो दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले ये वन न्यूटन इंक्लाइंड फोर्स को रिजॉल्व करेंगे। ये वन न्यूटन ऐसा आउटवर्ड जा रहा है, देखिए outward from the point, away from the point, point से दूर, तो इसके दोनों दोनों कंपोनेंट्स हम ऐसे आउटवर्ड शो करेंगे। इसका एंगल जो है थर्टी डिग्री का एंगल है, ऐसा वर्टिकल साइड के साथ एंगल है, तो वर्टिकल कंपोनेंट लिखेंगे cos thirty और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लिखेंगे sin thirty. कोई भी इंक्लाइंड फोर्स को रिजॉल्व करना है तो उसका एंगल पता होना चाहिए। यहां पे एंगल पता है, थर्टी डिग्री का एंगल है। एंगल या तो हॉरिजॉन्टल के साथ पता होना चाहिए या तो वर्टिकल के साथ पता होना चाहिए। तो यहां पे जो एंगल है थर्टी डिग्री वो ऐसा वर्टिकल साइड के साथ पता है, तो वर्टिकल कंपोनेंट लिखो cos thirty और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लिखो sin thirty. जो साइड में एंगल वो साइड में cos। तो हम इधर लिखेंगे one cos of thirty degree और इधर हम लिखेंगे one sin of thirty degree. तो फाइनली हमने वन न्यूटन को दो पार्ट में यहां पे डिवाइड कर लिए, ये वर्टिकल कंपोनेंट, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। उसी तरह से यहां पे ये थ्री न्यूटन इंक्लाइंड फोर्स को भी हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। ये थ्री न्यूटन ऐसा अंदर आ रहा है, इनवर्ड टुवर्ड्स the point अंदर आ रहा है, तो इसके दोनों कंपोनेंट्स भी अंदर आएंगे। तो ये हम यहां पे शो करेंगे। ये देखिए इसके दोनों कंपोनेंट्स हम यहां पे अंदर में ऐसा शो करेंगे। ये देखिए हमने ऐसा इनवर्ड मतलब ये अंदर आएंगे ऐसा हमने शो किया है। इसका एंगल चेक करिए, पैंतालीस डिग्री का एंगल है। It means ये जो थ्री न्यूटन जो है ये पैंतालीस डिग्री से इंक्लाइंड है और ये एंगल ऐसा हॉरिजॉन्टल साइड के साथ दिया है। ये देखिए ये हॉरिजॉन्टल साइड, ये वर्टिकल साइड, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। तो ये जो पैंतालीस डिग्री का एंगल है ये ऐसा हॉरिजॉन्टल साइड के साथ एंगल है, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लिखो cos पैंतालीस और वर्टिकल कंपोनेंट लिखो sin पैंतालीस। तो हम हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लिखेंगे three cos of पैंतालीस डिग्री और वर्टिकल कंपोनेंट लिखेंगे three sine of पैंतालीस डिग्री। तो फाइनली हमने ये थ्री न्यूटन इंक्लाइंड फोर्स को भी दो पार्ट में हमने डिवाइड कर लिए, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और ये वर्टिकल कंपोनेंट। और अब ये फाइव न्यूटन की बारी, ये जो फाइव न्यूटन है ये फाइव न्यूटन आउटवर्ड जा रहा है, पॉइंट से दूर जा रहा है, तो उसके दोनों कंपोनेंट्स भी आउटवर्ड जाएंगे। तो यहां पे एक काम करेंगे, यहां पे फिलहाल लिखने के लिए जगह नहीं है तो इसको थोड़ा सा अपन एक्सटेंड कर लेंगे। फोर्स को आप एक्सटेंड कर सकते हैं, अगर आपके पास आपके पास जहां स्पेस है वहां पे आप रिजोल्यूशन शो करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम ये रिजोल्यूशन ऐसा बाहर शो करेंगे और यहां पे हम इसको रिजोल्व करेंगे। ये देखिए ऐसा हम ऐसा बाहर शो करेंगे ऐसा, ठीक है। ये फाइव न्यूटन इंक्लाइंड फोर्स है जो कि आउटवर्ड है, फाइव न्यूटन इंक्लाइंड है, आउटवर्ड है, तो इसके दोनों कंपोनेंट्स भी हम आउटवर्ड शो कर रहे हैं। और इसका एंगल चेक करिए क्या है, इसका एंगल देखिए ये सिक्सटी डिग्री का एंगल है, ऐसा हॉरिजॉन्टल साइड के साथ एंगल है। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ये देखिए हॉरिजॉन्टल साइड, ये वर्टिकल साइड, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। तो ये जो सिक्सटी डिग्री का एंगल है ये ऐसा हॉरिजॉन्टल साइड के साथ एंगल है, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लिखो cos sixty और वर्टिकल कंपोनेंट लिखो sin sixty. तो हम वही लिखेंगे, यहां पे लिखेंगे cos sixty horizontal component, तो ये हो गया फाइव cos of sixty और ये हो गया vertical component five sine of sixty. तो, तो फाइनली हमने सभी इंक्लाइंड फोर्सेस को यहाँ पे रिजॉल्व कर लिया है और अब हम सिस्टम को सॉल्व करेंगे और सबसे पहले हम summation of F of x F of y find out करना स्टार्ट करेंगे। देखिए summation of F of x F of y find out करना है तो summation of F of x क्या है? Summation of F of x माने summation of horizontal forces. इसका मतलब यह है कि जितने भी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है उन सभी का समेशन। हॉरिजॉन्टल फोर्सेस माने वो फोर्सेस जो अलोंग the x axis होते हैं पैरेलल टू the ground, और वर्टिकल फोर्सेस माने वो फोर्सेस जो अलोंग the Y axis होते हैं परपेंडिकुलर टू the ground. तो यहाँ पे ये जो सिस्टम है, ये सिस्टम में जितने भी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है वो सभी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को हमें प्लस करना है, उनका एडिशन करना है, उनका समेशन करना है। लेकिन समेशन करने का एक छोटा सा रूल है। रूल ऐसा है कि राइट साइड जाने वाले फोर्सेस को प्लस लेना है, राइट साइड जाने वाले प्लस तो लेफ्ट साइड जाने वाले माइनस। तो आइए देखते हैं कि यहाँ टोटल कितने हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है और कौन राइट साइड जा रहा है कौन लेफ्ट साइड जा रहा है। तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल फोर्सेस की अगर बात करें तो ये देखिए वन पॉइंट फाइव न्यूटन का एक हॉरिजॉन्टल फोर्स, then ये फाइव कॉस सिक्सटी, then ये थ्री कॉस फोर्टी फाइव और then ये वन साइन ऑफ थर्टी। इतने हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है, चार हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है, चारों फोर्सेस इक्वेशन में आएंगे। राइट साइड जाने वाले प्लस, लेफ्ट साइड जाने वाले माइनस। तो ये one point five newton right side जा रहा है, ये प्लस में लेंगे, ये five cos sixty left side जा रहा है माइनस, ये three cos forty five right side जा रहा है प्लस और ये one sine thirty left side जा रहा है माइनस। तो आइए इक्वेशन लिखते हैं। तो इक्वेशन में ये सबको हम लिखेंगे वन पॉइंट फाइव प्लस में, हम यहां पे ये भी लिखेंगे कि राइट साइड जाने वाले प्लस है, वन पॉइंट फाइव प्लस में minus five cos of sixty, then plus three cos of forty five और ये minus one sine of thirty. और अब हम इसको कैलकुलेटर में सॉल्व करेंगे और देखेंगे कैलकुलेटर में इसका आंसर क्या आता है। कैलसी डिग्री मोड में होना, one point five minus five cos of sixty plus three cos of forty five then minus one sine of thirty और कैलसी में ये आंसर आएगा that is zero point six two one, zero point six two one newton. तो फाइनली हमें summation of F of x मिल गया। अब हम summation of F of y करेंगे। Summation of F of y माने समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस, जितने भी वर्टिकल फोर्सेस है उनका समेशन। समेशन करने का एक छोटा सा रूल है, वर्टिकली ऊपर जाने वाले फोर्सेस प्लस लेना है तो नीचे आने वाले फोर्सेस माइनस। तो चलो देखते हैं यहाँ कि कितने वर्टिकल फोर्सेस है, कौन ऊपर जा रहा है कौन नीचे आ रहा है, वो हम चेक करेंगे। तो, तो ये देखिए वर्टिकल फोर्सेस में फोर न्यूटन एक वर्टिकल फोर्स है, then ये वन कॉस थर्टी एक वर्टिकल फोर्स है, then ये five sine sixty vertical force है, three sine forty five vertical forces. तो ये ऊपर जा रहा है प्लस, ये ऊपर जा रहा है प्लस, ये नीचे आ रहा है माइनस और ये भी नीचे आ रहा है माइनस। तो आइए इक्वेशन लिखते हैं। तो ये फोर हम यहां लेंगे, हम यहां लिखेंगे वर्टिकली ऊपर जाने वाले प्लस। तो ये सबसे पहले हमने यहां फोर लिखे, फोर वर्टिकली ऊपर जा रहा है plus, then five sine sixty vertically ऊपर जा रहा है plus five sine of sixty, then three sine of forty five vertically downward है तो minus three sine of forty five और लास्ट में ये one cos of thirty vertical नीचे आ रहा है तो minus one cos of thirty. और अब इसको हम कैलकुलेटर में सॉल्व करेंगे तो देखते हैं कैलकुलेटर में क्या आंसर आता है। कैलसी डिग्री मोड में होना, four plus five sine of sixty then minus three sine of forty five minus cos of that is thirty. तो ये कैलकुलेटर में सॉल्व करने के बाद आंसर आएगा five point that is three four two newton. तो ये हमने summation of F of x, summation of F of y दोनों यहाँ पे फाइंड आउट कर लिए और अब ये summation of F of x F of y यहाँ पे हम पुट अप करेंगे तो summation of F of x zero point six two one square और एफ ऑफ वाई माने five point three four two square और कैलकुलेटर में हम इसको सॉल्व करेंगे तो देखेंगे इसका आंसर क्या आता है। तो under root of zero point six two one square plus five point three four two square, तो इसका आंसर आ रहा है that is five point five point three seven seven newton. तो ये हमें रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड मिल गया और अब हम इसका एंगल थीटा फाइंड आउट करेंगे। फार्मूला हमने यहाँ पहले ही लिख, लिख के रखा है, tan inverse of F of y का वैल्यू ऊपर लिखो that is five point three four two और एफ ऑफ एक्स माने जीरो पॉइंट सिक्स टू वन और कैलकुलेटर में हम इसको सॉल्व करेंगे tan inverse of five point three four two divided by zero point six two one, तो ये आंसर आएगा eighty three point eighty three point three six nine degree. तो फाइनली हमें रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड, रिजल्टेंट का डायरेक्शन, it means उसका एंगल, it means वो कितना डिग्री से इंक्लाइंड है वो हमें पता चल गया। रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन के बाद हमें रिजल्टेंट का वे ऑफ एक्शन शो करना है। तो अगर हमें रिजल्टेंट का वे ऑफ एक्शन शो करना है it means हमें यहाँ पे शो करना है कि रिजल्टेंट इधर जा रहा है या इधर जा रहा है या इधर एक्ट कर रहा है कि इधर एक्ट कर रहा है, तो वो हमें यहाँ पे शो करना है। तो रिजल्टेंट का अगर आपको वे ऑफ एक्शन शो करना है तो उसके लिए आपको रिजल्टेंट का क्वाड्रेंट चेक करना पड़ेगा। फोर क्वाड्रेंट्स होते हैं, फोर में से कोई ना कोई एक क्वाड्रेंट में रिजल्टेंट रहेगा, तो वो कैसे पता चलेगा, उसके लिए आपको summation of F of x F of y का साइन चेक करना पड़ेगा। आप देखिए summation of F of x F of y का आंसर क्या है, तो ये देखिए summation of F of x का आंसर ये जीरो पॉइंट सिक्स टू वन ये पॉजिटिव में है। Summation of F of y का answer five point three four two ये भी पॉजिटिव में है। F of x positive, F of y positive, positive positive माने प्लस प्लस, और प्लस प्लस जो साइन है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट का होता है। It means resultant lies in first quadrant. तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर रहेगा तो हम यहां पे सिस्टमेटिकली यहां पे लिखेंगे कि since summation of F of x and summation of F of y both are positive, therefore resultant lies in, हम यहां लिखेंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट। तो ये हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में रहेगा ऐसा हमने लिखे हैं। और अब हमें डायग्राम भी ड्रॉ करना पड़ेगा, तो ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और यहाँ पे हमें रिजल्टेंट शो करना है और रिजल्टेंट का जो वैल्यू निकाले, जो एंगल निकाले थीटा, वो आपको यहाँ लिखना है eighty three point three six nine degree और जो रिजल्टेंट का वैल्यू निकाले वो five point three seven seven newton. तो फाइनली रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन, पोजीशन ये पूरी तरह से हमने सॉल्व कर लिए। तो फाइनली इस तरह से ये प्रॉब्लम कंप्लीट हो गया। ये था method of resolution and composition का प्रॉब्लम नंबर इलेवन।
और इसके पहले हमने इसके टेन प्रॉब्लम्स किए थे, वो अगर आप लोगों ने नहीं स्टडी किए हैं तो वो भी स्टडी कर लीजिए। उसके साथ साथ और भी नंबर ऑफ टॉपिक्स हमने स्टडी किए थे, वो सभी वीडियोस आप देख सकते हैं। उसके लिए आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे इसके पहले के सभी टॉपिक्स की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। वो लिंक पे क्लिक करके आप आसानी से इसके पहले के सभी वीडियोस देख सकते हैं। आपको अगर आज का वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स जिनको इसकी जरूरत है आप उनके साथ इसको शेयर करिए। कुछ डाउट्स है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और आपने अगर अभी भी अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करिए ताकि इसी तरह के यूजफुल वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.